नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel online knowledge world में। आज मैं झारखंड के फेस्टिवल का Part-1 लेके आया हूं। जितने भी फेस्टिवल है टोटल 20 के, के करीब फेस्टिवल्स है, उसे पार्ट बाय पार्ट सारे मैं क्लियर कराऊंगा। आज मैं उसमें से 3 चुना हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए सरहुल, देखो सरहुल क्वेश्चन कैसे आते हैं, पूछेंगे कि मुंडा के वसंतोत्सव को क्या कहते हैं, मुंडा के वसंतोत्सव, वसंतोत्सव को क्या कहते हैं, ठीक है, दैट इज सरहुल। पूछ, फिर पूछेगा उरांव के वसंतोत्सव को क्या कहते हैं, उरांव के वसंतोत्सव को कहते हैं खद्दी, खद्दी। और खड़िया के वन-, वसंतोत्सव को क्या कहा जाता है, दैट इज जोकोर। और संथाल के वसंतोत्सव को क्या कहा जाता है, दैट इज बा-पर्व। बा-पर्व या बा-पर्व, उन लोग बा-पर्व उन लोग के उच्चारण के हिसाब से बा-पर्व बोलते हैं इसे। ये सेम चीज़ है, अलग-अलग आदिवासियों के अलग-अलग नाम है, ठीक है। इसमें पहला क्वेश्चन ये एकदम क्लियर कर लीजिए, पूछे उरांव के वस-, वसंतोत्सव को क्या कहते हैं, यही चारों ऑप्शन दे देगा, लेकिन आंसर होगा खद्दी। खड़िया के वसंतोत्सव को जोकोर। वसंतोत्सव का मतलब हो गया बसंत महीने में, बसंत महीने में जो उत्सव मनाया जाता है उसे वसंतोत्सव कहते हैं। अब एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो आता है प्रायः कि कब मनाया जाता है, ठीक है। सरहुल कब मनाया जाता है, खद्दी कब मनाया जाता है, जोकोर कब मनाया जाता है, बा-पर्व कब मनाया जाता है। तो वेरी सिंपल है, ये वसंत महीने में, वसंत मतलब ठंडा के सीजन में, ठंड, ठंडा खत्म होने वाली जो सीजन होती है वो वसंत सीजन होती है। सबसे अच्छा खूबसूरत सीजन वसंत को ही माना जाता है। कब होता है ठंडा? फरवरी के आसपास। तो ये कब होती है, आपको एक ट्रिक्स याद रखना पड़ेगा, चै सु त्रि, चैसूत्री याद रखिए। ये याद रखने से आपको चारों का कब होता है याद हो गया। चेत महीना, चे से शुक्ल पक्ष और तृतीया के दिन, ठीक है, एकदम चैत्र महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जितने भी फेस्टिवल्स का हमें पढ़ रहे हैं उसमें सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि सरहुल कब मनाया जाता है, खद्दी कब मनाया जाता है, जोकोर कब मनाया जाता है, बा पर्व कब मनाया जाता है। तो चारों मनाया जाता है चेतु, चेसुत्री में, चेत मही-, चेत महीने के शुक्ल पक्ष के तृतीया के दिन। क्लियर।
तो ये वसंतोत्सव का मैं बता दिया। आगे सरहुल में होता क्या है वो मैं बताता हूँ। सरहुल पूछ, पूछते हैं सरहुल, खड्डी, जोकोर, बा-पर्व, ये सब कितने दिनों का पर्व होता है? तो चार दिनों का पर्व। इसमें क्या किया जाता है? प्रकृति की पूजा। पूछे प्रकृति की पूजा। सबसे पहले मैं एक और बता देता हूँ कि इसका बैकग्राउंड बता देता हूँ कि झारखंड के आदिवासियों का क्या है फेस्टिवल मनाने का आधार। हमें पता है कि जित हमारे जितने भी आदिवासी है झारखंड में सब प्रकृति पूजक है, क्योंकि झारखंड की जो खेती ही इन लोगों का मुख्य आधार है और जो खेती है वो पूरी तरह से वर्षा पे, प्रकृति पे निर्भर है। वर्षा अच्छा हुआ, प्रकृति का रुख अच्छा रहा तो अच्छी फसल होगी, खराब रहा तो ख़राब फसल होगी। तो वही प्रकृति को खुश करने के लिए या उसको प्रति अपने आदर सम्मान देने के लिए हमारे झारखंड के जितने भी आदिवासी हैं वो प्रकृति पूजक हैं, प्रकृति को पूजा करते हैं। तो अब हम आते हैं सरहुल में। सरहुल चार दिन का फेस्टिवल है, ये आपको एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन याद रखना पड़ेगा। दूसरा है इसमें क्या होते हैं, इसमें साल के जो पेड़ होते, साल के वृक्ष, साल के वृक्ष की पूजा होती है। साल के वृक्ष जो होते हैं वो आदिवासियों के जीवन का एक तरह से आधार मान लीजिए, इसीलिए साल के इन लोग पूजा करते हैं। साल के फूल जो होते हैं, नए नए फूल वसंतोत्सव में जन्म लेते हैं, उस फूल को कहते हैं सरई का फूल। साल के फूल को सरई का फूल। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि साल के फूल को क्या कहते हैं। और साल के जो बीज से तेल निकाला जाता है उस तेल को क्या कहते हैं? कुजरी का तेल। कुजरी का तेल। ये दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि झारखंड के किस फेस्टिवल में वृक्षों की पूजा होती है? दैट इज यही, यही चारों, ठीक है। ये, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे ये चार दिन, चार दिन में क्या क्या होता है ये बता, बताया जाता है। साल वृक्ष पे मान्यता ये है, साल वृक्ष की मान्यता है कि जो इन लोगों के देवता होते हैं, बोंगा मतलब देवता, बोंगा इन लोगों के देवता साल वृक्ष में रहते हैं, ये मान्यताएं हैं, इसीलिए साल वृक्ष की पूजा करते हैं, ठीक है। इनके पूजा स्थल को कहते हैं सरना, ठीक है। जहाँ पे इन लोग का पूजा स्थल होता है, पूजा स्थल को क्या कहते हैं? सरना। ये भी आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। चलिए आगे मैं बता देता हूँ ये चार दिन में क्या-क्या फंक्शंस होते हैं। पहला दिन जो होता है वो फर्स्ट डे इन लोगों का जो होता है उसमें मछली का जो पानी होता है जिसमें मछली रहता है, उस पानी से फर्स्ट डे का मैं बताता हूँ, मछली से अभिषिक्त जो पानी होता है उससे आंगन में, सबके गांव में जितने हुए सबके आंगन में छिड़काव, मछली अभिषक्त, अभिषक्त पानी से, से, से आंगन में छिड़काव, आंगन में छिड़काव, छिड़काव होता है पहला दिन। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दूसरे दिन क्या होता है और छिड़काव कौन करेगा? दैट इज पाहन। इन लोगों के पुजारी को पाहन कहा जाता है। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। सरना मतलब अभी बता दिए पूजा स्थल, ये सब आपको याद रखना पड़ेगा। कुजरी मतलब आपको याद रख लीजिए, साल के बीज से बने तेल को कुजरी कहते हैं, साल के तेल। और एक अभी बताया सरई का फूल, सरई क्या किसको कहा जाता है? साल के फूल को। ये चार टर्मिनोलॉजी आपको याद होना चाहिए, ठीक है। चलिए, पहला दिन मैंने बता दिया कि मछली अभिषेक पानी, अभिषेक वाटर से आंगन में छिड़काव करते हैं। दूसरे दिन क्या किया जाता है? उपवास रखा जाता है, ठीक है, उपवास भी रखा जाता है। प्लस वो जो पाहन द्वारा एक साल पाहन द्वारा जो पाहन है इन लोगों के, एक सूप में, सूप मतलब लकड़ी का बना हुआ, बांस का बना हुआ सूप होता है, उसमें से जो सरई का फूल होता है, सरई का फूल को सबके गेट में, मेन गेट जो होता है ना, सब घर के मेन गेट में, गेट में रखा जाता है, ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट है। तीसरा दिन क्या होता है? तीसरा दिन सूड़ी बनाई जाती है उन लोगों की। सूड़ी मतलब होता है, वही मैं बता देता हूँ। तीसरे दिन जो होते हैं, सरई के फूल को सरना में प्रतिष्ठापित किया जाता है और देवी देवताओं की पूजा की जाती है, जिसमें मुर्गियों की बलि दी जाती है। इसके बाद सूड़ी बनाया जाता है। देखिए तीसरे दिन क्या हुआ, सरई, जो सरई का फूल है उसको आंगन में प्रतिष्ठापित किया जाता है, आंगन में प्रतिष्ठापित स्थापित किया जाता है। आंगन बोले तो वही सरना स्थल, सरना में, ठीक है। दूसरी बात, उनके बोंगा जो बोंगा है उनकी पूजा की जाती है, माने देवता की पूजा की जाती है, की पूजा। और क्या करती है, मुर्गे की बलि दिया जाता है, मुर्गे की बलि, ठीक है। और क्या होता है, सूड़ी बनाया जाता है, सूड़ी। ये सूड़ी टर्मोलॉजी भी आपको याद रखना होता है। सूड़ी मतलब होता है खिचड़ी, ठीक है, खिचड़ी, खिचड़ी, ये सूड़ी किससे बनता है? मुर्गे की जो बलि दिया इसके फ्लैश से प्लस चावल प्लस मुर्गे से, ठीक है। ये सूड़ी को उन लोगों प्रसाद के रूप में इनको खाते हैं, ठीक है। और अखड़ा में, अखड़ा, अखड़ा में मजे इन लोग नाच गान नृत्य करते हैं। अखड़ा, अखड़ा भी आपको याद रखना है कि what is अखड़ा, नृत्य स्थल। कहीं लोग मैदान में, खुले मैदान में बना देते हैं अखड़ा, वहाँ पे सब इन लोग नृत्य करते हैं, अखड़ा में नृत्य, ठीक। ये तीसरा दिन होता है। चौथे दिन इन लोग का विसर्जन करते हैं। जो ये सरई के फूल है उसको तालाब में या नदी में ले जाके विसर्जन करवाते हैं, जिसे, जिस विसर्जन स्थल को गिड़वा कहते हैं, ठीक है। जिस जगह पे गिड़वा भी आपको याद रखना पड़ेगा, गिड़वा में मतलब विसर्जन स्थल। ये सारे टर्मोलॉजी आपको याद करना पड़ेगा। जो इस सरई का फूल आंगन में प्रतिष्ठापित किए थे उसका विसर्जन होता है चौथा दिन, ठीक है। बस ये, ये सब आपको सारे याद रखना पड़ेगा, तभी आप पूरी तरह से कंफर्म होकर सारे जवाब दे पाएंगे। ये, ये हो गया चार दिन का जो कार्यक्रम होता है सरहुल, खद्दी, जोकोर और बा पर्व में, सब में सेम है, ठीक है। ये पूरे फेस्ट अगर आप इतने को क्लियर कर लेंगे तो आपका सारा लगभग क्लियर हो गया और इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आएंगे आपको इस चार फेस्टिवल से। चलिए अगला हम मण्डा पर्व के बारे में पढ़ाते हैं। मण्डा पर्व क्या होता है कि इससे क्या क्वेश्चन आता है कि किस देवता के पूजा है मण्डा। मण्डा पूजा किस देवता के, के लिए है? That is Mahadev, Shankar भगवान, शंकर का उस मण्डा पूजा होता है। कब होता है ये, किसका बत, किस, किसका मतलब किसका पूजा होता है ये बता दिए, कब होता है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। कब क्या वो आपने आपको उसने क्या उसमें क्या बताया था, सरहुल खद्दी जोकोर बा पर्व में चे सु त्रि, यही बताया था ना, चेत महीना शुक्ल पक्ष की तृतीया को। ये क्या है, बैसाख महीने में होता है, बस जस्ट एक महीने बाद, जस्ट एक महीने बाद याद रखिएगा, सरहुल खद्दी जोकोर बा पर्व के जस्ट एक महीने बाद मण्डा पूजा होता है बैसुत्री में, ठीक है। बैसाख महीने शुक्ल पक्ष के तृतीया को। वेरी इंपॉर्टेंट है। एक पूज किया, ये किया जाता है कि शंकर भगवान के सबसे टफ, सबसे ज़्यादा फिजिकल वर्क वाला जो पूजा होता है दैट इज़ मण्डा पूजा। इसमें जो व्रत रखते हैं, व्रत रखने के लड़के को, व्रत जो लड़के रखते हैं उसको भोगता कहते हैं, भोगता। और जो व्रत लड़कियां रखती है उसको सोखताइन कहते हैं, सोखताइन, ठीक है। ये सोखताइन मेरे बुक्स में देखा हूँ मैं, ये सोखताइन पढ़ा हूँ, लेकिन मेरे ख्याल से भोगताइन होना, हो, होना चाहिए। मैं इस चीज़ को मतलब ऐसे हो सके कि उसमें मिस, मिस प्रिंटिंग हो जिस बुक में पढ़ा हूँ, लेकिन आप इसे याद रख लीजिएगा। इसमें और दो टर्मोलॉजी आपको याद करना पड़ेगा, जैसे जो धुआंसी और फुलखुंदी, ठीक है। ये बहुत टफ है, ये इसका पूजा करना इतनी आसान नहीं है। जो व्रत रखना, इसका जो पूजा को संपन्न करना, भोगता और सोखताइन बनना, it is very typical task माना जाता है। तो इसमें भोगता और सोखताइन का, का बहुत फिजिकली उसका टॉर्चर होता है इसमें। तो इसमें दो वर्ड्स आपको याद रखना पड़ेगा, धुआंसी क्या होता है और फूलखुंदी, फूलकुंदी क्या होता है, फूलखुंदी क्या होता है। ये दो टर्मोलॉजी आपको याद रखना पड़ेगा। देखिए, जो व्रत रखते हैं उसको वो उल्टा टंगा हुआ रहता है, नीचे अग्नि, अग्नि में यहाँ मान लीजिए आग जल रहा है, यहाँ अग्नि में धूप, धूप जलता है, इसके ऊपर उल्टा लटकाया जाता है भोक्ता को, उल्टा लटकाया जाता है। और जब तक ये उल्टा लटका हुआ रहता है तब तक उसके घर वाले माँ बहन मण्डा में शंकर भगवान का पूजा करते हैं, शंकर की पूजा करते हैं, तब तक ये लटका हुआ रहता है। तो इस प्रोसेस को कहते हैं धुआंसी। और फुलखुंदी होता है इसमें, ये भी बहुत टफ है। जैसे इसमें आग जलते रहते हैं, आग इसमें कोयला गोईठा आदि उपले से आग जलते रहते हैं, इससे होकर पैदल खा लंगे पैर इससे गुजरना, ठीक है, इसको कहते हैं फुलखुंदी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, धुआंसी क्या है और फुलखुंदी क्या है, और भोगता किसे कहते हैं, भोगताइन किसे कहते हैं, कहते हैं, और ये कब मनाया जाता है और इसमें किसकी पूजा की जाती है। बस ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन लोगों इस सब चीज़ को आप याद रखिए। उसके बाद आ जाता है धानबुनी, धानबुनी फेस्टिवल।
धानबुनी फेस्टिवल में क्या होता है? धानबुनी फेस्टिवल पूछेगा कब मनाया जाता है, तो मण्डा पूजा के दिन ही, मण्डा पूजा के दिन ही के दिन। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कब? मण्डा पूजा के दिन, मतलब यही बे वैशाख महीना शुक्ल पक्ष के तृतीया के दिन ही। जिस दिन मण्डा पर्व होता है उस दिन जो किसान होते हैं वो नए धोती नए कपड़े पहन के हल चलाते हैं और शगुन के तौर पे, शुभ मुहूर्त के तौर पे उस दिन धान की बुनाई करते हैं, खेत जोतते हैं और धान की बुनाई होती है। ठीक है, सिर्फ धान की बुनाई, ऐसे ये नहीं कि पूरी तरह से, बस एक मुहूर्त के तौर पे एक दो मुट्ठी की बुनाई कर देते हैं और फेस्टिवल पूरा हो जाता है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, धान बुनी और मण्डा पूजा कब होते हैं? मण्डा पूजा के दिन। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको आप याद कर लीजिए। दूसरी बात, एक और क्वेश्चन है कि जैसे सरहुल खद्दी ये आदिवासियों का पर्व है, ठीक है, आदिवासी पर्व है, और ये दोनों क्या है, दैट इज आदिवासी प्लस सदान, जितने सदान है उन लोगों का पर्व है। सदान मतलब आदिवासी, नो गैर आदिवासी इसको बोल सकते हैं, गैर आदिवासी, इन लोगों का फेस्टिवल है। ये भी पूछा जा पूछा जा सकता है कि मण्डा किसका पर्व है, आदिवासियों का या सदान का, ये दोनों का फेस्टिवल है। चलिए, मैंने दोस्तों तीन, ये तीन सरहुल, मण्डा और धान बुनी, ये तीन फेस्टिवल का मैंने क्लियर करा दिया। अगर आप इसको अच्छा से समझ गए तो मेरा दूसरा वीडियो ज़रूर देखिए। पार्ट टू में मैं और चार पांच फेस्टिवल को क्लियर करूंगा। धन्यवाद दोस्तों, लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए।